नमस्कार दोस्तों हमारी चैनल बर आपका हार्दिक्स वकत है हर दिरो घुटनों का दर्द वजन को घटाने और आखों की रोसनी को बढ़ाने में चमतकारी है ये चीज इसके साथ में 80 से चोटी तक सरीर की हर बीमारी का इलाज करती है दोस्तों वे लो जो वेजिटेरियन है और मचली नहीं खा सकते उनके लिए फिस ओयल की गोलियां एक वरदान के समान है एक चमतकार के समान है मचलीयां अनेक जाती पर जातियों की पाई जाती है किन्तु जिन जातियों से मचली तेल प्राप्त के जाता है उनमें ट्राउट, हैलिबिट, टूना और सालमोन आँखों की रोशनी को बढ़ाने और एडी से चोटी तक सरीर के सभी रोगों का इलाज करता है तो आज ये दोस्तों जानते हैं मचली के तेल से होने वाले फाइदों के बारे में डिप्रेशन भगाए, रिसर्च के अनुसार मचली के तेल में ओमेगा थ्री पाये जाता है इस कान से यह व्यक्ति में अवसाद, उदासी, चिंता, व्यकुलता, मानसिक ठकान, तनाओ, आधी मानसिक रोगों को दूर करता है और व्यक्ति में सक्रियता का संचार करता है हरदे रोग, मचली तेल में उपलब्द ओमेगा थ्री हरदे को सवस्त और रोगों से दूर रखता है यह रक्त में हानिकार कोलस्टोल, LDL को कम करता है और लाबकर कोलस्टोल, HDL को बढ़ाता है इस प्रकार मचली तेल के निमित उप्योग से हर देकात होने के संभावना बहुत अधिक कम होती है सरीर की सूजन को कम करें सरीर में सूजन भले ही थाराइड की वज़य से हो या फिर सिरोसिस की वज़य से मचली का तेल उसको कम करने में बहुत अधिक सहायक है रोज दिन में 3 ग्राम मचली का तेल लेने से सूजन को कम किया जासता है घुटने का दर्द जिन लोगों को घुटने के दर्द की समस्या है यानि की अर्थरेटिस की समस्या है उसमें यह मचली का तेल बहुत अधिक फाइदेबंद होता है लेकिन मचली का तेल बिलकुल प्योर तता सिंतेटिक रहित होना चाहिए जिससे यह और भी आधिक फाइदा हमारे लिए करता है तवचा के लिए तवचा की जूरिया तता रूखा बन मचली के तेल के सेवन से दूर होता है जिससे व्यक्ति का संद्री और आकरसन बढ़ता है इसमें DHE और EPA एसिड पाई जाते हैं जो की जरूरी फैटी एसिड होते हैं और यह सीधे ही तवचा के संद्री से जुड़े होते हैं यह तवचा के अनेक रोगों जैसे दाद खाज खुचली आदी के उपचार में भी उपयोगी सिध होता है जिसके लिए इसकी मालिस की जास्क भी है गरबावस्ता गरबावस्ता में इस्तरी दवरां मचली के तेल से के सेवन करने से गरबस्त सिसू के मस्तिक्स और आखों के विकास में सुधार होता है जो इसमें उपस्तित डियहचे के उपस्तिती के कान होता है इसे गरबस्त सिसू के सारीरिक विकास में भी साहित अमिलती है वजन को घटाने में अगर आप फिस ओयल के साथ साथ रोजाना वयाम करेंगे और अपने अहार में भी बदलाओ लाएंगे तो आपका वजन तेजी से कम होने लगेगा फिस ओयल सरीर में जमा चरबी को गला कर कम कर देता है आँखों के रोसने को बढ़ाने के लिए फिस ओयल के सेवन से आँखों की मास पेसया मचबूत होती है और आँखों के रोसने भी तेज होती है इसके लावा यह मानसिक ध्यान लगाने में भी मदद करता है अगर आप किसी काम में ध्यान नहीं लगा बाते तो मचली तेल के सेवन से आपकी यह समस्या सही हो जाती है तो दोस्तो यदि आप भी सरीर में AD से चोटी तक कहीं भी किसी भी तरह की बीमारी से परिशान है तो आप इस तेल का सेवन कर सकते हैं और इससे आपको चमतकारी के नतीजे प्राप्त होंगे तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छे लगी तो प्लीज लाइक और शेयर चुरूर कीजी इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजे और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजे ताकि आपक हमारी सबी आने वाली वडियो की नौटिपकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तो